आउज़ बिल्लाहिमिन श्यद्वान रौजीम बिस्मिल्लाहितौखवान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मौसिन रजा और आप लोग देख रहे हैं मेरा थर्ड यूट्यूब चैनल की टू सक्सेस दोस्तों जिन दोस्तों ने अपी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताके मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो हमारी डेटा कमिनिकेशन के हवाले से हैं दोस्तों इस वीडियो के अंदर मै आपको 50 MCQ जो है वो फॉल्व करवाँगा ना फिरफ फॉल्व करवाँगा बलके ये भी बताऊंगा कि हमने इनको कैसे फॉल्व करना है अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो मुझे पूरी उमीद है कि आप इंशालला मिट्टम भी फॉल्व कर लेंगे और आपका जो अपकमिंग ग्रेंड कुई वह उसको फॉल्व करने में भी आपको काफी मदद मिलेगी दोस्तों मेरी तमाम दोस्तों से ये भी गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को शुरूर से लेकर आखिर तक जरूर देखें क्योंकि मैं बड़ी मेहनत के साथ ये बनाता और जो है आप लोगों को भी चाहिए कि आप लोग जो है मुझे सपोर्ट करें और कंप्लीट वीडियो जो है वो देखा करें चलते हैं जी वीडियो की तरफ दोस्तों फास्ट कोईस्टन जो है वो आप लोगों को स्क्रीन के उपर नजर आ रहा है Fill in the Black is a set of rules that govern the communication over network कि कौन सी चीज ऐसी है जो आपकी network के जो set of communication है उसको govern करती है इसमें NIC है, Network Interface Card, इसमें Hub है, इसमें Protocol है, इसमें Cable है तो दोस्तो हमारा जो data communication system है, उसको जो चीज गवर्न करती है, वो हमारी प्रोटोकोल है यहां पे आपको data communication system के five components लिखे हुए नजर आ रही है इसमें सबसे पहला जो है, वो sender है, दूसरा जो है, आपका receiver है, तीसरा आपका message है, चौथा आपका medium है, पाचवाँ आपका protocol है यहां पे इन सारे protocols को पढ़ने का फाइदा है, इन सारी चीज़ों को पढ़ने का फाइदा ही है कि आपके paper में कोई भी अबर्म सी क्यों आ जाए, तो आप बड़ी असानी के साथ उससे जो है, वो solve कर सकते हैं sender क्या है, device that send the message on a computer network is known as the sender कि ऐसे device या ऐसा PC जो आपका message send करे, उसकाम sender कहते हैं, वो आपका computer भी हो सकता है, वो आपका workstation भी हो सकता है इसके बाद आपका receiver है, receiver क्या है, device that receive the data message कि वो device जो आपकी message को receive करेगी, वो आपका receiver end होगा, वो computer भी हो सकता है, वो workstation भी हो सकता है इसके बाद message है, information or data that can be communicated on a computer network is known as message कि computer network के उपर आपका जो information या data जो है, वो communicate किया जाता है उसको message कहते हैं, that can be in the form of text, that can be in the form of video and that can be in the form of numbers अफके बाद है जो medium, अब medium क्या है, medium is a physical path on which that message is travel from sender to receiver की तरफ भाद है, जिसके उपरा आपका message है, वो sender से reciever की तरफ जाएगा उसको हम medium कहते हैं, वो आपकी कोई cable हो सकती है, वो आपकी fiber optic हो सकती है, वो आपकी copper cable हो सकती है वो आपकी को axle cable हो सकती है, कोई भी cable हो सकती है या wireless network path भी आई हुए हैं इसके बाद है जी protocols अब protocols क्या है set of rules to govern the communication over network कि वो आपके set of rules है जो communication को govern करते हैं network के उपर अब ये set of rules क्या है for example we are talking about each other कि हम एक दूसरे के साथ बात कर रहते हैं first of all we have to define the rules कि everybody speak English कि हर बंदा जो है English बोलेगा that is the rule ये हमने एक rule set कर दिया है तो ये हमारे जो set of rules है इनको जो chief govern करती है वो हमारी protocol है तो fee option जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है next question है question number two TCP stand for total communication protocol mission control protocol transfer control protocol और transfer collection protocol दोस्तों यहां पे कुछ आपको मैं प्रोटोकोल दिखा रहा हूं जो communication को govern करते हैं आप इन प्रोटोकोल के जो abbreviation है वो बिल्कुल अच्छा तरीके से यार कर लें क्यूंकि आपके पेपर में इन में से एक या दो प्रोटोकोल की जो abbreviation है वो जरूर आने वाली है चाहे वो आपका grant quiz हो चाहे वो आपका mid jump हो इसमें IP है जी इसको हम internet protocol कहते हैं इसके बाद हमारा TCP है जिसको हम transmission control protocol कहते हैं इसके बाद हमारा HTTP है जिसको हम hypertext transfer protocol कहते हैं इसके बाद हमारा SMTP है इसको हम simple mail transfer protocol कहते हैं इसके बाद हमारा FTP है जिसको हम file transfer protocol कहते हैं इसके बाद हमारा ARPA net app जिसको हम Advanced Research Project Agency कहते हैं इसके बाद हमारा MillNet है, Military Network जिसे हम कहते हैं इसके बाद CFNet है, जिसको हम Computer Science Network कहते हैं इसके बाद हमारा NFNet है, जिसको हम National Science Foundation Network कहते हैं और आखिर में जो है, वो www लिखा हुए, जिसको हम World Wide Web कहते हैं और that is founded in 1989 तो ये कुछ 10 जो है, मैंने अब्रिवेशन लिखे हैं आप इन 10 अब्रिवेशन को जो है, वो अजबर कर लें क्योंकि आपके पेपर के अंदर इन में से कोई 1 या 2 आ सकते हैं अब इसके अंदर हमारा जो Question पुछा गया है, वो TCP के हवाले से पूछा गया है तो TCP is the Transmission Control Protocol वो हमारी Second Option के उपर लिखा हुआ है तो B Option जो है, वो हमारी इस से वाल का बिलकुल ठीक जबाए Third Question है जी, When Networks are connected in the same building, this type of network is known as LAN है, WAN है, MAN है और Internet है तो दोस्तों यहां पर मैंने Networks की टाइप लिखी है, जिनमें LAN है, WAN है, MAN है और Internet है अब LAN क्या है, a network of computer located in the same building or a handful nearby building के ऐसा network जो आपकी एक ही building के अंदर होगा या बिलकुल साथ वाली building के अंदर होगा इसको हम जो है, LAN कहेंगे, अब इसके अंदर आपके college की lab आ सकती है आपके जो PVC है, उसका जो lab है, वो आ सकती है इसके बाद है आपका WAN, अब WAN क्या है, a network in which computer are separated by great distance typically across cities, even that continent, इसमें आपका देखें, बहुत एक लंबे फासले के उपर जो है वो devices आपस में connected होती है, इसके नॉर्मली आपने ATM's देखे हैं, जी, हर जगा पर ATM's लगे हुए हैं, बहुत फासले के उपर भी हैं, एक शहर से दूसरे शहर में भी हैं तो यह जो आपके network की example है, that is known as WAN, इसके बाद आपका MAN है, जिसको हम जो है, metropolitain area network भी कहते हैं, LAN को हम local area network भी कहते हैं और WAN को हम wild area network भी कहते हैं, अब यहां पर MAN के अंदर, a network connected with each other from a large geographical distance, even that countries और यहां पर यह network जो है, वो आपका MAN होगा, इसके बाद एक और network है, जिसको हम internet भी कहते हैं, a network in which large number of networks are interconnected physically, के बहुत सारे जो network हैं, वो WAN भी हो सकती है, वो आपका LAN भी हो सकती है, वो आपका MAN भी हो सकती है, वो आपका MAN भी हो सकती है, इसको हम जो है, internet कहते हैं, अब जो हमसे question किया गया है, वो fame building के अंदर किया गया है, तो fame building वाला जो है, वो land होता है, तो first option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी question no.4, if you are required to join two network, हमने दो network को join करना है, that are exist on a several path, जो बहुत, मतलब, फासले के उपर है, एक दूसरे से, which device is most suitable for this purpose, कौन सी fa device है, जो fa network के लिए जो है, वो बिलकुल suitable है, तो इसके अंदर router है, bridge है, gateway है, और modem है, तो यहाँ पे जो है, बहुत सारी मैंने devices लिख दी है, router, bridge, gateway and modem, तो router is used to connect network, exist on a several path, router जो है, वो use किया जाता है, ऐसे network को connect करने के लिए, जो बहुत व्यादा लंबे path के उपर हो, इसके बाद आपका bridge है, bridge is used to connect two networks, but similar network, के आपके network तो हैं, लेकिन वो आपके similar network है, उसके बाद gateway है, gateway is used to connect two network, using the different protocol, के आपका जो gateway use किया जाता है, वो आपके different protocols है, जो आप protocols हम पीछे पढ़ चुके हैं काफी सारे, इसके बाद modem है, modem is used for modulation and demodulation, यह modulation और demodulation दोस्तों, आपको अगर समय नहीं आई, तो इसके उपर मेरे detail के अंदर जो हैं, वो lectures हैं, मेरे 24R7 teachers online के उपर, तो आप लोग व और वहाँ पर जो है, जो CS601 के lectures available हैं, आप उन से भी ज़रूर फाइदा उठाएं, तो अब हमारे यह जो network है, यह several path के उपर हैं, तो इनको connect करने के लिए हमें routers की जरूरत पड़ेगी, तो first वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, नेक्स्ट है जी, question number 5, इसमें ARPA next stand for fill in the blank, all research project agency, advanced routing program agency, advanced research program agency और advanced research project agency, तो यहाँ पे ARPA जो है, वो हमारा advanced research project agency है, पहले भी हम यह abbreviation देख चुके हैं, तो last वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी, question number 6, यहाँ पे land stand for fill in the blank, locality area network, long area network, logical area network, और local area network, तो आपको बताते चलें कि land जो है, वो local area network है, और यहाँ पे van जो है, वो wide area network है, और man जो है, वो metropolitan area network है, तो land के हवाले पहुछा गया, that is local area network, तो last वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी, question number 7, which protocol are working on application layer, कि कौन सा protocol जो है, वो application layer के उपर काम करता है, इसमें TCP, IP है, FTP, SMTP है, और IP है, और none of the above है, तो दोस्तो हमारे पास जो है, कुछ layer की, जो है, वो यहां पर representation दिखाई गई है, यहां पर first वाली जो layer है, that is known as application layer, इसके उपर जो है, FTP काम करता है, और FMTP काम करता है, इसके बाद second layer, जो है, वो आपको transport layer दिखाई गई है, इसके पर TCP काम करता है, और UDP काम करता है, user-defined protocol, इसके बाद आपके network layer है, network layer के उपर IP काम करता है, internet protocol, और आखिर में आपको data link layer दिखाई गई है, इसके उपर सारे protocol जो उपर वाली है, वो सारे के सारे काम करते है, अब हम से पूछा गया है, कि application layer के उपर, अब application layer के उपर हमारा FTP काम करता है, और FMTP, simple mail transfer protocol, और file transfer protocol, तो second option जो है, वो इस सवाल का ठीक जवाब है, लेकिन उसे पहले physical layer है, physical layer के उपर कोई protocol काम नहीं करता, तो B option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब आजाएगा, next है जी question number 8, in matched apology, if there are 5 modes, then there will be fill in the blank link, 5 है, 10 है, 15 है, 20 है, तो दो दोस्तों, हमारे पास जो है, मुख्लिस किसम की topologies है, उसमें matched topology है, अगर हमारे पास matched topology हो, it requires maximum number of link, इसके लिए हमें बहुत सारे links की ज़रूरत होती है, उसका formula आपको दिया गया है, n into n minus 1 divided by 2, कि हमने उनके links कैसे calculate, अब n देखे हमारे पाफ 5 node है, तो 5 into 5 minus 1 divided by 2, तो आगे आपके पास 5 में से जब आप 1 निकालेंगे तो आपको चार बज जाएगा, 4 divided by 2, तो 4 जब हम तक्सीम 2 करेंगे तो 2 बज जाएगा, तो 5 के साथ जब multiply करेंगे तो 10 जवाब आ जाएगा, इसी तरह हमारे पास एक और topology है, जिसको हम start apology कहते है, अब इसके जो number of link है, उनको calculate करने का formula different है, वो आपके पास N-1 है, अगर यहाँ पर आपको start apology कहा जाता तो 5-1 करते तो 4 जवाब आ जाता, अब देखें, matched apology में हमारे पास number of links जो है, वो 10 आ गए, तो B option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, what does the terminology ATM mean, कि ATM से मुराद क्या है, asynchronous transfer mode, automatic translation mode, automatic transfer mode, asynchronous transfer, transmission mode, तो ATM जो है, वो हमारे पास automatic transfer mode है, तो इसमें, first वाली, third वाली जो option है, automatic transfer mode, यह हमारी इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, which network topology uses a hub, कौन सी टापालोजी ऐसी है, जो hub use करती है, इसमें match topology है, ring topology है, buff topology है, और star topology है, तो हमारे पास बहुत सारी topologies है, match topology है, that is used switch, star topology है, यह hub use करती है, buff topology, cable use करती है, और ring topology है, वो भी switch use करती है, तो अब इसके अंदर छो हमारी star topology है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, तो आखरी option जो है वो start apology है तो D option जो है आखरी option वो हमारे इस सवाल का विल्कुल ठीक जवाब है next question number 11 milnet है stand for यह वही आपका abbreviation से question आ गया है तो इसमें merge network है military network है military networking है manufactured network है तो इसमें हमारा military network जो है B option वो हमारे इस सवाल का विल्कुल ठीक जवाब है next question number 12 a feeling blank convert an analog signal into digital signal इसमें modulator है demodulator है both A and B है और none of the given option है तो हम पहले भी एक जगा पर modulator और demodulator आया था तो modem जब हमने पढ़ा है तो मैंने आपको बताया था कि आप मेरे lecture सुनें तो मैं आपको फिर पताता चलूं कि अगर आपको data communication सीखने में कोई issue आ रहा है तो मेरे key to success के उपर जो है तेरी भी जो वीडियो है यह complete देखा करें ताके मुझे भी ऐसा ही support मिले क्योंकि मैं बड़ी effort के साथ यह वीडियो बनती है modulator है जी modulator convert digital signal into the analog signal using ASK, FSK, PSK and QAM इसके बाद demodulator है demodulator क्या करते है that converts the analog signal into the digital signal वो आपके analog signal को जो है digital signal के अंदर convert करता है अब यहां पर हमारे analog signal को digital signal के अंदर convert किया जा रहा है तो वो demodulator करता है तो demodulator second option जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next question number 13 यहां पर हमें the information that we communicated in the data communication system is the fill in the blank इसमें medium है protocol है message है और transmission है हम already यह पढ़ चुके हैं कि information यह data जो communicate किया जाता है network के उपर यह communication system के उपर उसको हम message कहते हैं तो third option जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next question number 14 how many layers presented in OSI model OSI model के अंदर हमारे पास कितनी layer होती है इसमें 3 है 5 है 7 है और none of the given option है दोस्तों आपको right side के अंदर OSI model नजर आ रहा है इसके अंदर आपके physical layer, data link layer, network layer, transport layer, fashion layer, presentation layer, application layer मतलब इसके अंदर 7 layer है तो यहां पे आपका जो third option है वो आपके इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next है जी question number 15 ASK, PSK, FSK and QAM are example of modulation इसमें digital to analog है, analog to analog है और analog to digital है तो modulator जो है, that converts the digital signal into the analog signal के वो हमारे digital signals को जो है, analog signal के अंदर convert करता है अगर आपको इन का difference देखना है कि digital signal और analog signal से क्या अम्राद है तो आप मेरे चैनल जो है, Teachers Online के उपर जाएं, वहाँ पर मेरे CSK with a one के lecture available है तो वहाँ से आप वो lecture सुनके फाइदा उठा सकते हैं तो अब यह जो हमारी technique सारी दी हुई है, यह हमारे digital signal उसको convert करती है into the analog तो B option जो है, वह हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next है जी question no.16, A synchronous transmission is fill in the blank, slow, fast, costly and none of the given option हमारे पाफ दो किसम की दोस्तों transmission होती है, एक हमारे पाफ parallel transmission होती है एक हमारे पाफ serial transmission है, अब जो हमारी parallel transmission है इसके अंदर हमारी जो number of beats है, that can be travel on our computer network वो हमारी parallel, fast, मतलब जितनी भी beats है, वो फारी के फारी इकठी आपकी parallel एक दुफरे के fast, जैसे हमारी train की line की पटरी है, दो पटरियां होती है यह parallel होती है, मतलब फाफ फाफ चलती है, इसी तरह हमारी जितनी भी number of beats होती है वो transfer होती है, by grouping we can send the n number of beats time instead of one bit, कि हम एक bit send करने के बजाए जाए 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 वो फारी bits जाए है, इकठी ही send कर दते है, इसके पात serial है, अब serial के अंदर क्या होता है इसके अंदर आपके जो number of beats है, that can be send into one by one bit, कि हम पहले एक bit send करते है जब वो receive हो जाती है, फिर दूसरी bit send करते है, जब वो receive हो जाती है, फिर तीसरी bit send करते है और इस तरह हमारी जितनी भी bits हैं वो transfer होती है, अब जो हमारी serial transmission है इसके अंदर भी हमारे पाप दो किसम के mode है, एक asynchronous transmission mode है, दूसरा आपका synchronous transmission mode है तो यहां पे जो asynchronous transmission mode है, वो आपका slow है, उसके उपर जो number of beats हैं, वो slowly मतलब transfer की जाती है तो फर्स्ट वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है दोस्तों, यहां पे यह जो मैं आपको हर question के साथ detail बताता जा रहा हूँ इस detail बताने का मक्सद यह अब आपके paper में same यही question तो आना नहीं है या आपके grant को इसमें same यही question नहीं आना, बलके कोई भी आ सकता है तो अब अगर वो transmission से related है, तो वो कोई भी आ जाए, parallel transmission के हवाले से आ जाए, serial transmission के हवाले से यह कोई भी आ जाए तो आप उसको बड़ी आसानी के साथ जो है, वो solve कर सकते हैं, तो यहाँ पे यह जो आपको right side में नज़र आ रही है, line से इधर, यहाँ पे जो detail बताने का मक्सद है, वो यह ही है आपके paper में कोई भी question आ जाए, तो आप बड़ी आसानी के साथ जो है, उसे solve कर लें, question number 17 है, there are fill in the blank major type of network topologies, के आपके पास कितनी किसम की topologies हैं, एक, दो, तीन, चार major, तो हमारे पास जो है, हम पहले पढ़ चुके हैं, match topology, star topology, burst topology, ring topology, यह चार major types हैं, जो mostly use की जाती है तो last वाली जो option है, 4, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है, question number 18, fill in the blank is a multipoint topology, इस पे match topology है, burst topology है, star है, और ring है, कौन सी ऐसे topology है, जो multipoint है, तो आपके पास यहाँ पे, जो match topology है, वो single point है, star topology भी single point है, burst topology आपकी multiple point है, क्योंकि एक ही line के उपर हर device या node connect होती है, इसके बाद आपकी जो ring topology है, वो भी single point है, तो इसलिए हमारी जो buff topology है, second option, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है, question number 19, fill in the blank is a single, signal that complete pattern in a certain period of time cycle, इसमें आपके पास periodic signal है, इसमें आपके पास non periodic signal है, इसमें बोद A and B option है, और all of the above है, तो हमारे पास दो किसम के signal होते हैं, एक हमारे पास periodic signal है, दूसरे हमारे पास non periodic signal है, तो जो periodic signal है, a periodic signal is a signal that complete a pattern certain period of time, कि आपके certain period of time के अंदर जो है, वो अपना cycle complete करता है, वो जो wave बनती है, इसके बाद non periodic signal है, non periodic signal क्या है, a non periodic signal is a signal that changes its pattern each cycle, के हार साइकल के उपर वो जो वेव बनती है वो उसकी चेंज होती है तो हमारा जो question है वो complete pattern के हवाले से हते है तो इसलिए हमारा जो जवाब है वो periodic signal आएगा मतलब first वाल जो option है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है next है question number 20 which of the following is not a type of data flow mode के कौन सी एफी जो है वो टाइप है जो आपका data flow mode नहीं है इसमें simplex mode है half duplex mode है full duplex mode है अनना अफदा अबाव है तो हमारे पास जो है वो data flow के लिए जो है वो तीम किसम की mode है एक simplex है एक ही direction के अंदर data travel करता है है half duplex है कि एक file से data आ रहा है एक file से data जा रहा है लेकिन वो एक ही time के उपर नहीं होगा बलकि जब send हम करेंगे तो वो पहले send हो जाएगा फिर आप receive कर सकते हो जो full duplex है वो at the same time data travel करता है from sender to receiver and receiver to the sender के उसी time के उपर आपका data sending भी हो रहा होता है और उसी time के उपर आपका data जो है वो receive भी हो रहा होता तो उसका हम full duplex mode कहते हैं तो इसके अंदर हमारे पास जो है कोई भी ऐसा mode नहीं है जो इसके अंदर फाल नहीं करता तो इसलिए आखरी जो option है none of the above यह हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब बन जाएगा इसके बाद कर्चा no.21 है यह वही आपके abbreviation से आ गया CS net stand for computer science network है combine solution network है और combine solved network है और all of the above है तो CS net जो है वो हमारा computer science network है तो first वाली जो option है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next strategy 22 के उपर when network are connected in large geographical area or greater distance is known as LAN है when है man है internet है इस बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं के when two devices are connected from large geographical area or distance that is known as man तो वो वैं तो वो हमारा wide area network आ जाएगा तो B option जो है वो हमारी बिलकुल ठीक जवाब है next strategy 23 के उपर on data link layer which protocol work fill in the blank TCP IP, FTP, SMTP, IP and all of the above है तो यह हम पहले भी देख चुके हैं इस स्क्रीन को जो आपको right side के उपर नवर आ रही है तो इसमें जो आपकी detail link ले रहे है उसके उपर सारे protocol काम करते हैं तो all of the above जो है आखरी जो option है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next strategy 24 के उपर signal can be controlled by three attributes इसमें amplitude है, frequency है and fill in the blank है इसमें phase है, frequency है, amplitude है और all of the above है तो यहाँ पर signal can be controlled by three attributes that is known as amplitude, frequency and phase तो third जो है वो हमारे पाँ phase है तो first वाली जो option है उसके पर phase लिखा हुए है तो first वाली जो option है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है phase लेकिन यहां पे जो है वो all of the above तो हमने जो है वो यह देखना है कि frequency और एपली चूट जो है वो हमारे इस question के अंदर पहले लिखा हुआ है तो phase जो है वो इसका ठीक जवाब आएगा next stage 25 के उपर the internet model consists of fill in the blank layer के internet जो model है हमरे पाँ दो के समगे model है एक internet model है और एक आपके पाफ OSI model है तो इसके अंदर आप आपके पाप कितनी layers होती है 3 है 2 है 5 है और 7 है तो हमारा जो internet model है उसके उपर physical layer, data link layer, network layer, transport layer और application layer मतलब 5 layer आती है on the other hand अगर हम बात करते हैं OSI model की तो OSI model के अंदर जो है हमारे दो जो layer है वो extra है मतलब उसके अंदर आपके 7 layer होती है और जो आपका internet model है इसके उपर आपकी 5 layer होती है तो fee option जो है उसके उपर 5 लिखा हुआ है तो fee option जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next question है fill in the blank transmission bit are transmitted simultaneously each across its own wire हर जो bit है वो अपनी ही एक wire के ऊपर लेकिन इकठी इकठी ट्रांस्मिशन है तो वो आपकी parallel transmission है serial transmission है asynchronous transmission है या synchronous transmission है यह synchronous transmission है यह मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि parallel transmission एक आपकी ऐसी transmission है जिस पर आपकी जितने भी number of bits हैं वो एक साथ ही communication system के ऊपर जो है वो आपके transmit की जाती है लेकिन serial transmission के अदर ऐसा नहीं है वहां पर one by one bit जा है वो ट्रांस्मिट की जाती है तो parallel transmission जो है वो आपका इस सवाल का बिलकुल ठीक ज़वाब है तो parallel transmission, आपको first option के अपर लिखावा नजर आ रहा है तो first option जो है वो आपके इस सवाल का ठीक जवाब है next है ये question number 27 के अपर which of the following network topology among the listed below incorrect कि कौन सी ऐसी चीज है जो आपकी topology नहीं है इसमें match topology है, internet है, star topology है, ring topology है तो इसमें देखें हमारे पाफ जो major मतलब topologies है topology नहीं है, तो B option जो है, वो internet है और यही हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है question number 28 है जी, ये फिर वो ही आपके abbreviation से आ गया है तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि abbreviation आप अच्छे से याद कर लें और यहाँ पे, आप protocol use for receiving email message is called, fill in the blank इसमें URL है, इसमें Telenet है, इसमें POP3 है और SMTP है, तो दोस्तों जो SMTP है वो simple mail transfer protocol है तो इसके बरिये जो है, आप email जो है, वो receive कर सकते हो, तो आखरी option जो है, वो आपका इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है तो D option जो है, वो आपका ठीक जवाब है Next Agile 29 के उबर, ये फिर वो ही आपका modem से related question है, जिसमें modulator और D modulator की हमने बात की Which of the following technique is used to convert the digital signal into the analog signal की कौन से टेक्निक ऐसी है, जिसके वरी हम जो है, डिजिटल signal को analog के अंदर convert करते हैं इसमें ASK है, SSK है, PSK है और all of the above है तो ये फारी टेक्निक जो है, that can be used to convert the digital signal into the analog signal using the ASK, SSK and PSK तो all of the above जो है, आखरी option वो हमारा इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है Next है जी, the device that receives the data on network is no nav कि कौन से device SE है, जो आपकी network के उपर जो है, वो data को receive करती है इसमें sender है, इसमें receiver है, इसमें message है और इसमें medium है हम data communication system के जो component है, वो already पढ़ चुके हैं तो इसमें जो आपकी receiver device है, वो आपकी ऐसी device है that receive the data on our computer, data communication system तो B option जो है, वो हमारी इस सवाल का ठीक जवाब है दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ कि मेरा एक third channel है जिसके नाम जो है, वो teachers online है, YouTube के उपर जाके आप search भी कर सकते हो इसके उपर मैंने जो है, बहुत सारे subject के आपके जो lectures है, वो record करके रखे हैं और इसमें आपके तकरीबन जो है, पंदरा subject हैं, जो मुश्किल subject हैं उनके lectures मैंने फराम किया है, उसमें आपका ये data communication system का भी subject शामिल है तो मैं तमाम दोस्तों को यही कहूंगा, कि आप teachers online पे जाएं ना सिरफ वहाँ पे जो lectures available हैं, आप उनसे फाइदा उठाएं वीडियो बनाता हूं, तो आप भी मेहनत करके थोड़ा सा, उसको बेशक म्यूट कर दिया करें, लेकिन complete विरूर दिखा करें, ताकि मुझे भी कोई फाइदा हो, जैसे मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं, आपको फाइदा इन्शालला इनसे होगा, और आपको मिल्टम में भी, अगर मिल्टम होता, तो मिल्टम में होता, अब जुके ग्रेंट कुईज आ रहे हैं, तो इन्शालला ग्रेंट कुईफ के अंदर भी आप लोगों को इससे फाइदा होगा, नेक्स्ट एजी 31 के अपर, ये फिर आपका वोही जो अप्डिवेशन है, उनसे नेटवर्क है, नॉर्मल फाइज फाइज नेटवर्क है, नॉमिनल फाइज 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 नेटवर्क है, और नेशनल फाइज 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 नेटवर्क है, तो इसके अंदर जो हमारे नेशनल फाइज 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 नेटवर्क है, तो आखरी अप्शन जो है, वो हमारे इस सवाल का विल्कुल ठीक जवाब है. Next Agile 32 के उपर How many components in data communication system? कि कितने components होते हैं आपके data communication system के अंदर 3 है, 5 है, 7 है और 9 है. तो यहाँ पर आपका sender है, receiver है, message है, medium है और protocol है. तो इसका मतलब भी है कि आपके data communication system के अंदर जो component है, वो बलके शुरू में भी लिखा हुए, there are 5 main components of data communication system. तो हमारे data communication system के अंदर जो है, वो 5 component होते हैं, तो B option जो है, वो हमारे इस सवाल का विल्कुल ठीक जवाब है. Next Agile 33 के उपर Which topology requires the maximum number of IO inputs? तो IO जो है, वो input output ports है, इसमें start topology है, इसमें buff topology है, इसमें matched topology है, और all of the above है. हमने दोनों टपालोजी के हवाले से जो है वो पढ़ा है हमने मैश टपालोजी के हवाले से भी पढ़ा है हमने स्टार टपालोजी के हवाले से भी पढ़ा है मैश टपालोजी के भी मैंने आपको नमबर आफ जो लिंक्स हैं वो कल्कुलेट करके दिखाए हैं उसमें आपका जो जवाब है वो 10 आया था और जो आपकी स्टार्ट अपालोजी है वो भी मैंने आपको कल्कुलेट करके दिखाया था और जिसका जवाब जो है वो 4 आया था तो अब आप देख लें कि जो maximum number of link है दाट इक अग्विफ्ट इन दा मैस्ट अपालोजी वो मैस्ट अपालोजी के अंदर जो है वो अग्विफ्ट करते हैं तो मैस्ट अपालोजी अब जो थर्ड आप्शन है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है नेक्स्ट अग्विफ्ट अपर इन फिलिनी ब्लैंक विश्ट टाइप ऑफ ट्रांस्मिशन ओड अउनली वन बीट एउशना बट्वीन इंद टू डिवाइसें जो है वो ट्रांसवर होती है दो डिवाइसें के दर्म्यान इसमें parallel transmission है, serial transmission है, asynchronous transmission है और synchronous transmission है ये पहले भी within detail जो है FMCQ के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि serial transmission आपकी एक FV transmission है जहां पर आपकी एक bit जो है वो transfer होती है from one device to another device तो B option जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है next stage 35 के उपर which of the following is type of data flow mod in which data is travel in one direction कि आपका जो data है वो एक direction के अंदर transfer होता है इसमें simplex mode है, half-duplex mode है, full-duplex mode है and none of the above है मैं आपको इन तीनों के बारे में बता जीता हूँ कि जो simplex mode है इसके अंदर आपका जो data है वो एक ही direction के अंदर जो है वो travel होता है इसके बाद half-duplex mode है, अब half-duplex के अंदर जो है वो आपका एक fight पर जो है वो receive भी होता है, एक fight पर send भी होता है लेकिन ये at the same time नहीं होता लेकिन जो full-duplex है उस पर आपका data send भी हो रहा होता है data आपका receive भी हो रहा होता है और that can be taken place at the same time ये same time के उपर हो रहा होता है लेकिन हमारा जो question है वो ये है कि आपका जो data है ये एक ही direction के अंदर travel करता है तो वो आपका simplex जो mode है वो है तो first वाली जो option है वो आपका इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next is 36 number के उपर आपका question which of the following are the characteristics of data communication system कि आपके data communication system की जो characteristics है वो कौन-कौन सी है इसमें timeline है इसमें accuracy है इसमें आपका jitter है और all of the above है तो दोस्तो हमारी जो characteristics है data communication system की वो चार है एक delivery है delivery of message कि आपने जो message send करना है वो complete जो है deliver होना चाहिए from one place to another place the second characteristic of data communication system is the timeline कि जो time आपको required है या जिस time के अंदर वो message आपका travel होना चाहिए from one device to another device तो वो उतने ही time के अंदर मतलब जो given time frame है उसके अंदर वो travel हो जाना चाहिए इसके बाद accuracy है system has ability to deliver a message accurately कि आपने जो message send की है वो दूसरी device के पाफ accurately जाना चाहिए बिल्कुल ठीक जाना चाहिए तो यह आपकी accuracy है jitter have system have ability to deliver the message in a frequency and then frequency आपने 5 frequency के अंदर message forward करना है पहले एक नमबर जाना चाहिए, फिर दो नमबर, फिर तीन नमबर, फिर चार नमबर, फिर पांच नमबर, फिर छे नमबर, तो आपका पहले पांच चला जाए, फिर तीन चला जाए, फिर दो चला जाए, फिर चार चला जाए, ऐसे नहीं होना चाहिए, बलके सिक्वेंस के जो है वो ट्रेवल करना चाहिए तो आपकी यह सारी करेक्टरिस्टिक हैं टाइम लाइन भी एकुरेशी भी जिटर भी और आल अफ दा अबव भी तो आखरी आप्शन जो है आल अफ दा अबव वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है इसके बाद नेक्स्ट इसमें आपके पास अप्लीच उटा फ्रिक्वंसी एंड यह हमारा जो है वो पहले भी आ चुका है तो थर्ड आप्शन जो है वो फीज है तो फर्स्ट वाली जो आप्शन है वो हमारी इस सवाल का ठीक जवाब होगा नेक्स आजी 38 के उपर in which of the following network does the client submit the task to the server then the server execute and return the result for the requesting client station की कौन सा ऐसा जो है वो है जिसमें आपका जो client है वो server को सबसे पहले request send करता है और server जो है उसको execute करता है और result जो है फिर वो client station को send कर देता है इसमें peer-to-peer है client-to-server है server based है और all of the above है तो हमारे पास जो है वो दो थीन किसम की मतलब यह होती है इसमें symmetric है और asymmetric है जो symmetric communication है इसमें peer-to-peer है communication between pairs और जो asymmetric है client-server की है और एक server-based है वो server के साथ ही होती है तो ही होती है तो इसमें आपके जो है w stores of我們 हैन मतलब जो सा एक की client server जो है वो इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब आएगा क्यों इसमें जो है वो all of the above लगा हुए लेकिन client server जो है वो इस सवाल का ठीक जवाब आएगा जिसके अंदर client जो है fill in the blank wave, light है, radio है, infrared है और all of the above है तो हमारी यह जो fiber optic है इसके अंदर जो हमारा signal source है वो radio wave की सूरत के अंदर जो है वो source लेता है और फिर आपकी जो fiber optic है इसके उपर जो आपके signal travel करते हैं that is in the shape of light तो वो जो source है वो हमारा radio waves है लेकिन जो आपका message travel करता है fiber optic के उपर वो light wave की सूरत में होता है तो इसलिए हमारा जो जवाब है वो radio waves है क्योंकि यहाँ पर signal source की बात की जा रही है तो second option जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है नेक्स्ट है जी 40 नुबर के उपर router works on fill in the black layer application layer है transport layer है network layer है और data link layer है यह हम पहले भी देख चुके है router is work on network layer एक मैंने आपको बलके model भी दिखाया था उसके उपर जो है वो आपका network layer के सामने जो है वो router लिखा होगा तो इसमें हमारी जो है network layer tired option वो हमारे इस सवाल का बिल दोस्तों मैं फिर आपको बिताता जलूँ कि मेरे तीन YouTube channel है जिसमें एक first वाला जो VSS है यह virtual student support services YouTube channel है जिसके उपर मैं आप लोगों को आपकी assignment के solution आपके GDB के solution आपके quiz के solution जो है वो फरहाम करता हूं दूसरा channel जो है वो मेरा teachers online है teachers online के उपर आपके जो मुश्किल subject है मैंन अपने lectures record करके वहां पे रखे हैं तो आप जो है teachers online को भी जरूर देखें और वहां पे जो lectures available हैं उन से भी फायदा उठाएं और third जो मेरा YouTube channel है वो key to success है जिसको आप लोग currently अभी देख रही हैं इसके उपर मैं आपकी exam की तयारी के हवाले से material अपलोड करता हूं उसमें आ जो तीनो यूट्यूब चैनल हैं अगर आप विर्चुल इनिवर्फिटी के स्टूडेंट हैं तो वो तीनो सब्सक्राइब कर लें उन तीनों से इंशाला आपको फायदा होगा उसमें एक चैनल के उपर आपको assignments, GDBs और quiz के solution मिलेंगे दूसरे चैनल के उपर जो है आपक lectures मिलेंगे और मेरे तीसरे चैनल के उपर जो है आपको नए आपके exam की तयारी करवाँगा इसके बाद हमारा 41 के उपर है यह फिर abbreviation वाले ही उसी page से आगया है www.wav developed in fill in the blank 1988, 1999, 1990 और 1991 है तो इसमें आपके पास 1999 जो है B option वो इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next AG 42, the device that sends the data message on a network is known as fill in the blank sender है, receiver है, message है और medium है तो हम यह पहले भी पढ़ चुके है data communication system के component तो यह हमारे जो है वो sender device है जो आपके message को send करती है तो इसमें जो first वाली option है वो आपके इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next AG 43 के उपर in start apology if there are 5 node आपकी start apology है, 5 node है then there will be required number of link इसमें 2 है, 3 है, 4 है और 5 है यह हम पहले भी कर चुके है, इसमें calculation मैंने आपको सिखाई थी, जिसमें start apology जो है उसका जो formula है वो n-1 है, तो n जो है वो हमारे पाफ 5 node है, minus 1 करेंगे तो हमारे पाफ 4 है वो number of link आ जाएगा तो fee option के उपर 4 जवाब है, तो fee option जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है इसके बाद आपका question number 44 है, fill in the blank convert the digital signal into the analog signal, इसमें modulator है, demodulator है, बोथ A option है और B option है और none of the above है, modem के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं और उसमें हमने पढ़ा था कि हमारा जो modulator है, that convert the digital signal into the analog signal तो first option जो है, वो modulator की है और यही हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next है, which protocol works on the physical layer, कौन सा protocol है, जो physical layer के ओपर काम करता है, TCP IP है, FMTP है, FMTP है, IP है, none of the above है तो आपके जो physical layer है, इसके ओपर कोई protocol काम नहीं करता, तो none of the above जो है, वो आपका इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब आ जाएगा next है, TCP IP was developed in fill in the blank, but officially used in internet in 1983, कि कब develop हुआ और फिर officially जो है, वो 1983 के अंदर जो है, वो internet के ओपर काम करने लगा, इसमें 1963 है, 1973 है, 1983 है, 1993 है, 1993 है TCP IP जो है, वो प्रिवेंट फिर्फ एंड बाब कान इन 1973, इसमें वेंट और बाब कान ने जो है, वो TCP IP को प्रेवेंट किया, उनिफो 73 के अंदर, लेकिन internet जो है, वो आपका जो network है, उसके उपर जो है, वो TCP और IP जो है, वो यूज हुज हुआ उनिफो 73 के अंदर, तो इसल है, हमारी जो second वाली option है, वो उनिफो 73 है, जिसके अंदर जो है, वेंट और बाब कान ने जो है, वो TCP IP को जो है, प्रेवेंट किया, तो 1973 भी option जो है, second वाली, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, नेस्ट एजी 47 के उपर, रिच प्रोटोकोल इव यूज तो a file over a network, कौन सा प्रोटोकोल जो है, वो यूज किया जाता है, फाइल को ट्रांसफर करने के लिए, इसमें STTP है, SMTP है, FTP है और TCP है, तो ये हमारे वो ही है, मतलब अगर आप ये 10 अब्रिवेशन याद कर लेते हैं, तो आपके पेपर में कोई एक आज तो वरूर ही आएगा, तो FTP एक ऐसा प्रोटोकोल है, जो हमारी responsible होता है, फाइल ट्रांसफर के लिए, तो fee option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, नेक्स्ट एजी 48 पे, a large number of network interconnected physically is called, land, van, man, और internet, तो जब आपके पर बहुत सारे network जो है, वो आप अपसमें connected होंगे, तो उसको क्या कहते हैं, तो इसमें हम पहले भी पढ़ चुके हैं, कि internet जो है, वो एक ऐसा network है, जिसके साथ आपके बहुत सारी land connected हो सकती है, बहुत सारी van connected हो सकती है, बहुत सारी man connected हो सकती है, तो last वाली जो option है, internet वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, और यह हम पहले भ आपके बहुत सारी network जो है, वो connected होती है, इसके बाद second last question है, if you are required to join two labs, हमने दो labs को join करना है, और similar type of land, जो दोनों ही land है, then which device is more suitable for, fulfill our requirement, इसमें router है, इसमें bridge है, इसमें gateway है, और modern है, तो जब भी हम जो है, दो land को connect करेंगे, तो bridge जो है, वो suitable device perfectly है, तो B option जो है, वो आपका ठीक है, लेकिन recently जो है, वो switch भी use हो रही है, आखरी जो आपका question है, 50 number के उपर वो FTP के हवाले से है, FTP stand for fill in the blank, file transmission protocol है, file transfer path है, file transfer protocol है, और fine transfer path है, तो इसमें जो है, आपका file transfer protocol है, तो fee option जो है, वो आपका file transfer protocol है, तो ये fee option जो है, third option, ये आपका इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की video, आखिर में मैं फिर कहूंगा, कि आप लोग जो है, virtual student support services को, आप लोग जो है, teachers online को, और key to success को visit करें, और वहाँ पे जो videos, lectures available हैं, आप उनसे फाइदा उठाएं, आप फिरस उनक description में मिल जाएंगे, और इन तीनों चैनल को जो है, आप subscribe ज़रूर करें, और मेरी इस video को complete देखें, ताके मुझे भी कोई फाइदा हो, दोस्तों, मिलते हैं अगली video में, उस वकत तक के लिए, अला हाफिव